अगर आपके ऊपर IPC 498 DV divorce maintenance ये सभी केस या फिर इनमें से कोई भी केस चल रहा है और सिर्फ इस एक केस के ऊपर आप फोकस बना के यानी कि ध्यान बना के अगर चलते हैं तो इन सभी केसों को अपनी साइड के अंदर, अपने पक्ष के अंदर कर सकते हैं, इन सभी केसों को आप जीत सकते हैं। तो ये कौन सा केस है, किसके ऊपर आपको फोकस यानी कि ध्यान बना के चलना होगा, इसी की पूरी जानकारी आपको इस वीडियो के अंदर मिलने वाली है। बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है, इसलिए आपको अंत तक पूरा वीडियो देखना है, तभी पूरी जानकारी समझ में आएगी, क्योंकि आधे अधूरे वीडियो से कोई भी जानकारी समझ में नहीं आती है, तो इसलिए अंत तक आप बने रहिए। और उससे पहले एक महत्वपूर्ण सूचना यहाँ पे मैं दे देता हूँ। अपना सेकंड यूट्यूब चैनल आ गया है जिसका नाम है Advocate Jitendra टू। इस चैनल का लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन के अंदर दिया गया है। इस चैनल के ऊपर एक बहुत ही महत्वपूर्ण जजमेंट अपलोड किया गया है, तो आपको क्या करना है, पहले तो इस वीडियो को पूरा देखना है जो आप देख रहे हैं। उसके बाद में इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन के अंदर आके Advocate Jitendra टू जो चैनल का लिंक है उसके ऊपर क्लिक करके और जो नया वीडियो अपलोड किया गया है उसको आपको देखना है। देखने के बाद में आपको वीडियो को लाइक करके शेयर करना है और नए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबाना है। Advocate Jitendra टू चैनल के ऊपर रोज जजमेंट आया करेंगे जो भविष्य में आपके लिए बहुत ही फायदेमंद साबित होंगे। यानी कि अगर आपका कोई भी केस चल रहा है और Advocate Jitendra टू चैनल के ऊपर आपके केस से रिलेटेड अगर वो जजमेंट है उसको अगर आप अपने केस के अंदर लगाते हैं तो आसानी से आप अपने केस को जीत सकते हैं। तो आप Advocate Jitendra टू चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दीजिए। ये जो Advocate Jitendra चैनल है इसको भी आप सब्सक्राइब कर दीजिए अगर नहीं किए हैं तो, और बेल आइकन को दबा दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं मेन टॉपिक। तो welcome दोस्तों, मैं हूं Advocate Jitendra. यहाँ पे मैं क्लियर कर देता हूं कि अगर पति के ऊपर या फिर पति के परिवार के किसी भी सदस्य या फिर रिश्तेदार के ऊपर IPC 498 DV divorce maintenance या फिर इनमें से कोई भी केस चल रहा है और सिर्फ ये एक केस है जिसके ऊपर अगर आप ध्यान बना के चलते हैं, फोकस बना के चलते हैं, तो इनमें से सभी केस यानी कि जो भी केस आपके ऊपर चल रहे हैं उन सभी के सभी केसों को अपनी साइड के अंदर कर सकते हैं, उन केसों को जीत सकते हैं। तो इस केस का नाम है IPC 498A। अगर ये केस हुआ और अन्य और भी केस हुए हैं, आपको ज़्यादा ध्यान है जो इस केस के ऊपर बना के चलना है। अगर ये केस झूठा हुआ है आपके ऊपर, आपके पास में ग्राउंड अच्छे हैं, एविडेंस विटनेस वगैरह सब कुछ है, तो आपको पूरी पूरी कोशिश करनी है कि इस केस को अपनी साइड में आप करें। इसके शॉर्टकट रास्ते भी होते हैं, जैसे आप क्यूएसिंग वगैरह में जा सकते हैं। जल्दी से इस केस को अपनी साइड में अगर आप कर लेते हैं, आपके पक्ष में अगर ये जजमेंट पास हो जाता है, आप अगर IPC 498 से बाहर निकल जाते हैं, इस केस को अगर आप जीत लेते हैं और, और अन्य केस अगर आपके ऊपर चल रहे हैं, जैसे आपके ऊपर मान लो डीवी का केस चल रहा है, तो आपको क्या करना है, IPC 498 का जो जजमेंट पास हुआ है, आपके पक्ष में जो केस हुआ है, उसकी कॉपी को ले जाके आपको डीवी के केस के अंदर लगानी है। तो ये क्या है कि समान आरोप होते हैं हर एक केस के अंदर, तो वो केस भी है जो आसानी से आपके पक्ष के अंदर आ जाएगा। अगला, अगर आपका कोई डाइवोर्स का केस चल रहा है तो उसके अंदर भी आप ये कर सकते हैं कि जो 498 के जजमेंट की कॉपी है उसको आप लगा सकते हैं। आप अगर डाइवोर्स लेना चाहते हैं तो डाइवोर्स भी आपको आसानी से मिल जाएगा, क्योंकि इस जजमेंट से क्लियर हो जाएगा कि वाइफ ने आपके साथ मेंटल क्रुएल्टी की है और ये डाइवोर्स केस का एक खुद ग्राउंड होता है, मेंटल क्रुएल्टी के आधार पर डाइवोर्स लिया जा सकता है। अगला, अगर पत्नी ने यानी कि वाइफ ने CrPC 125 या फिर अन्य कोई मेंटेनेंस का केस किया है तो उसके अंदर भी आप ये जो है IPC 498 के जजमेंट की कॉपी लगा सकते हैं, तो इससे क्लियर हो जाएगा कि वाइफ गलत, उसने झूठे मुकदमे किए हैं। तो यहाँ पे सीआरपीसी 125 के अंदर आप बात रख सकते हैं, जिससे आपको कन्विंस कर सकते हैं कि ये पत्नी देखो झूठी है, इसने झूठे केस किए हैं, इसकी फंसाने की रणनीति इसकी पूरी गलती है। तो यहाँ पे अगर आप जज साहब को अच्छे से कन्विंस कर देते हैं तो गलत पत्नी का मेंटेनेंस भी नहीं बनता है। तो इस तरीके से आप सीआरपीसी 125 या फिर अन्य कोई मेंटेनेंस का केस है उसके अंदर भी IPC 498 के जजमेंट की कॉपी लगा कर फ़ायदा उठा सकते हैं। जानकारी आपके समझ में आ गई होगी कि ध्यान तो आपको सभी केसों के ऊपर बना के चलना है, पर विशेष ध्यान आपको एक केस के ऊपर बना के चलना है जिससे वो केस आपके पक्ष में आए और केस के अंदर इस जजमेंट की कॉपी लगा के, जो केस आपके पक्ष में आए उसकी कॉपी लगा के और हर केस के अंदर आप फ़ायदा उठा सकते हैं। जानकारी समझ में आ गई तो वीडियो को जरूर लाइक करें और शेयर भी करें, जो और लोगों तक ये जानकारी पहुंच सके, वो भी फ़ायदा उठा सके। तो फिर आगे मिलेंगे आप वीडियो नए टॉपिक के साथ में। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।